Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड मैट्रिक इंटर परीक्षा में होम सेंटर को लेकर जैक अध्यक्ष ने भेजा पत्र। Jharkhand के पड़ोसी राज्य बिहार में जहां एक और एक फरवरी से इंटर की परीक्षा शुरू हो चुकी है और सत्रह फरवरी से मैट्रिक की परीक्षा शुरू होने वाली है, वहीं दूसरी ओर Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक अब तक तिथि घोषित करने की ही रूपरेखा तैयार कर रहा है। शुक्रवार को जैक सचिव महीप सिंह ने विभाग के पदाधिकारियों के साथ वर्चुअल बैठक कर परीक्षा केंद्रों का जायजा लेने का दिशा निर्देश दिया है। वहीं जैक अध्यक्ष ने शिक्षा सचिव को पत्र भेजकर मैट्रिक व इंटर परीक्षा की तिथि घोषित करने का आग्रह किया। अब तक शिक्षा विभाग जैक में अध्यक्ष व उपाध्यक्ष की नियुक्ति नहीं होने का रोना रो रहा था, लेकिन जनवरी माह में दोनों पदों पर पदाधिकारी की नियुक्ति होने के बाद भी परीक्षा लेने को लेकर कुछ खास कवायद नहीं की जा रही। इससे Jharkhand के करीब साढ़े सात लाख छात्र छात्राओं का भविष्य अधर में लटका है। रामगढ़ विधायक मगही, भोजपुरी और मैथिली को स्थानीय भाषा से हटाने की मांग की। Jharkhand के रामगढ़ की विधायक ममता देवी ने कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम से मुलाकात कर आग्रह किया है कि मगही, भोजपुरी, अंगिका और मैथिली को स्थानीय भाषा की सूची से अलग किया जाए। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षाओं के लिए हाल में ही जारी भाषाओं की सूची में इन भाषाओं को कई जिलों में शामिल किया गया। ममता देवी ने अपने पत्र में लिखा है कि इन भाषाओं से संबंधित अधिसूचना के प्रकाशन के बाद से ही बहुसंख्यक स्थानीय और मूलवासी लोगों में आक्रोश है और वे चाहते हैं कि नौकरी के लिए स्थानीय लोगों को तरजीह दी जाए। सुदूरवर्ती क्षेत्र के लोगों को योजनाओं का लाभ कैसे मिलेगा, हाई कोर्ट ने मांगा जवाब। राज्य में भूख से मौत के मामले की सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार से यह बताने को कहा है कि राज्य के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सरकार की सभी योजनाओं का लाभ देने के लिए क्या तंत्र बनाया गया है, इसकी जानकारी तीन सप्ताह में अदालत में दाखिल करने को कहा गया। इस मामले में अदालत ने स्वतः संज्ञान लिया है। डर से पेट्रोल सब्सिडी नहीं ले रहे लाभुक। गरीबों को राहत देने के लिए सरकार ने पेट्रोल सब्सिडी योजना शुरू की है। सरकार गुलाबी, पीला और हरा राशन कार्डधारियों को इस योजना का लाभ दे रही है। हालांकि सरकार की इस योजना को लेकर अधिकांश लाभुक शंकित हैं। उन्हें डर है कि यदि वह इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन में बाइक नंबर का उल्लेख करते हैं तो उनका राशन कार्ड रद्द न हो जाए और उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू न हो। इस कारण कई प्रखंडों से इस योजना के लिए आवेदन ही नहीं आ रहे।
स्कूली बच्चों को फिर से मिलेगा भोजन पैकेट। Jharkhand में स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अब फूड पैकेट दिया जाएगा। राज्य में मध्याह्न भोजन के कुकिंग कॉस्ट की राशि से फूड पैकेट तैयार करके देने की एक बार फिर से तैयारी शुरू कर दी गई है। फूड पैकेट अप्रैल 2021 से जनवरी 2022 तक के लिए कक्षा एक से आठवीं कक्षा तक में पढ़ने वाले सभी बच्चों को दिया जाएगा। उधर पिछले दस महीनों के लिए बत्तीस लाख छात्र छात्राओं के लिए 370 करोड़ की कुकिंग कास्ट की राशि है। इस राशि से फूड पैकेट देने या फिर राशि बच्चों के बैंक खाते में सीधे ट्रांसफर करने के लिए अंतिम निर्णय स्टीयरिंग कमेटी करेगी। मध्याह्न भोजन प्राधिकरण की ओर से स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने कमेटी को प्रस्ताव भेज दिया है। स्वर कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर का निधन। स्वर कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर के निधन पर राज्यपाल रमेश बैस समेत कई नेताओं ने भावभीनी श्रद्धांजलि देते हुए इसे देश के लिए अपूरणीय क्षति बताया। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने लता दीदी के निधन पर दुख व्यक्त करते हुए कहा कि उनका जाना देश एवं कला जगत के लिए अपूरणीय क्षति है। कहा कि ईश्वर शोकाकुल परिजनों व उनके असंख्य प्रशंसकों को यह दुख सहने की शक्ति प्रदान करे। स्वर कोकिला भारत रत्न लता मंगेशकर जी का निधन अत्यंत दुखद है। उनका जाना देश एवं कला जगत के लिए अपूरणीय क्षति है। Jharkhand में राशन वितरण में अब नहीं होगी गड़बड़ी। Jharkhand में राशन वितरण में माप तौल को लेकर मिल रही गड़बड़ियों की शिकायतों पर रोक लगाने की तैयारी चल रही है। इसके तहत खाद्य आपूर्ति विभाग ग्रेन एटीएम सेवा शुरू करने जा रहा है। विभाग की ओर से पायलट प्रोजेक्ट के तहत इसी वर्ष से योजना शुरू की जाएगी। योजना को लेकर खाद्य आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले के निदेशालय की ओर से विज्ञापन निकाल कर निविदा आमंत्रित की गई। कंपनी से इक्कीस फरवरी तक आवेदन मांगा गया है। Jharkhand में फिर बिगड़ेगा मौसम का मिजाज। राजस्थान से आए पश्चिमी विक्षोभ का असर Jharkhand में समाप्त हो गया है। शनिवार को राजधानी Ranchi सहित कई इलाकों में मौसम साफ रहा। वहीं शुक्रवार की शाम से देर रात कई जिलों में बारिश हुई। बारिश से तापमान गिरा है और ठंड बढ़ गई है। Ranchi और चतरा के सीमावर्ती इलाके पीपरवार में ओलावृष्टि भी हुई है। राजस्थान से आए पश्चिमी विक्षोभ का असर Jharkhand में समाप्त हो गया और मौसम साफ भी हो गया है। वहीं छह फरवरी को एक बार फिर हिमालय में विक्षोभ बन रहा है। नौ फरवरी को Ranchi समेत पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। वहीं ग्यारह फरवरी से मौसम साफ हो जाएगा। इसके बाद ठंड घटने लगेगी। Jharkhand में होगा क्राइम कंट्रोल। राज्य के सभी जिलों में संगठित अपराध गिरोह से जुड़े अपराधी और दूसरे अपराधियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई के लिए अपराधियों को अब तीन श्रेणी में बांटा जाएगा। सीआईडी मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करने और सत्यापन करने का टास्क दिया है।
इस आधार पर जिला स्तर पर पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी है। उक्त पुलिस आदेश राज्य में अपराध नियंत्रण को लेकर 13 मई 2011 को तत्कालीन डीजीपी गौरी शंकर रथ ने तैयार किया था। सीआईडी मुख्यालय ने फॉर्मेट उपलब्ध कराया है। गिरोह से जुड़े अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई और सत्यापन के लिए सीआईडी मुख्यालय ने एक फॉर्मेट भी उपलब्ध करा दिया है। लाठी चले या गोली, दुकान वहीं खुलेंगी, ये हाल है मोराबादी दुकानदारों का। जिला प्रशासन के आदेश पर नौ दिनों से दुकानें बंद किए बैठे मोराबादी के फुटपाथ दुकानदार परेशान हैं। इनके लिए जो वैकल्पिक जगह चिन्हित की गई थी उस पर भी दुकानें लगाने की अनुमति नहीं मिली, जिससे इनका सब्र जवाब दे चुका है। शनिवार को मान्यता पैलेस के समीप धरने पर बैठे मोराबादी दुकानदार संघ के अध्यक्ष कुमार रोशन ने चेतावनी दी है कि अगर जिला प्रशासन और Ranchi नगर निगम बहत्तर घंटे में नई जगह चिन्हित नहीं करती तो मंगलवार से मौजूदा जगह पर सारी दुकानें खोल दी जाएगी। इसके बाद लाठी चले या गोली, दुकानदार पीछे नहीं हटेंगे। सभी सिविल कोर्ट में लगेंगे सीसीटीवी कैमरे। झारखंड हाई कोर्ट ने राज्य भर की अदालतों में सुरक्षा को लेकर दायर विभिन्न जनहित याचिकाओं पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने राज्य सरकार को सिविल कोर्ट में कोर्ट रूम, कार्यालय व परिसर में जल्द से जल्द सीसीटीवी कैमरा लगाने को कहा है। इसके बाद खंडपीठ ने अगली सुनवाई के लिए 18 फरवरी की तिथि निर्धारित की है। प्लास्टिक और थर्मोकोल का इस्तेमाल करें बंद। अब प्लास्टिक और थर्मोकोल के कप, प्लेट, चम्मच, स्ट्रा आदि का उपयोग निर्माण और कारोबार प्रतिबंधित होगा। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने इससे संबंधित नोटिस भी जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि यह नोटिस 1 जुलाई 2022 से प्रभावी होगा। इसमें प्लास्टिक के ईयरबड स्टिक, बैलून में लगा प्लास्टिक स्टिक, झंडा में उपयोग होने वाला प्लास्टिक स्टिक, प्लास्टिक का कैंडी स्टिक, आइसक्रीम स्टिक तथा सजावट के काम में आने वाले थर्मोकोल भी प्रतिबंधित श्रेणी में रहेगा। मिठाइयों के लिए प्लास्टिक का कवर, निमंत्रण कार्ड के साथ प्लास्टिक, सिगरेट पैकेट के ऊपर प्लास्टिक, 100 माइक्रोन से नीचे का प्लास्टिक और पीवीसी का बैनर भी प्रतिबंधित श्रेणी में होगा। गुमला के बुजुर्ग व दिव्यांगों को नहीं मिल रही पेंशन। झारखंड के गुमला जिले के गुमला प्रखंड की कतरी पंचायत स्थित चूहरू अहिरपुरवा गांव के वृद्धों ने कहा कि हुजूर जिंदा रहते पेंशन दिलवा दीजिए ताकि हम अच्छी जिंदगी जी सके। मरने के बाद कौन पूछता है। वृद्ध हो चुके इन लोगों को अब तक पेंशन स्वीकृति नहीं हुई है। कई बार पंचायत सेवक को आवेदन दिया परंतु पेंशन स्वीकृति नहीं हुई। वृद्धों का आरोप है कि बिना घूस लिए कोई काम नहीं होता है, लेकिन उनके पास पैसा नहीं है। यही हाल निःशक्तों का भी है।
जामताड़ा के तीन सरकारी स्कूलों में होगी सीबीएसई की पढ़ाई। Jharkhand के जामताड़ा जिले के बच्चों को तीन सरकारी स्कूलों में सीबीएसई की पढ़ाई की सुविधा मिलेगी। इसके तहत प्रथम फेज में जेबीसी प्लस टू उच्च विद्यालय जामताड़ा में अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई शुरू होगी। इन विद्यालयों को सीबीएसई बोर्ड की मान्यता को लेकर सभी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। सिर्फ विभाग की ओर से औपचारिकता बाकी है। इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने एनओसी का प्रस्ताव विभाग को भेजा था, जहां स्वीकृति दे दी गई है। लालू यादव 14 फरवरी को आएंगे Ranchi. चारा घोटाला मामले में राजद सुप्रीमो लालू यादव को सीबीआई की विशेष अदालत 15 फरवरी को Ranchi में सजा सुनाने जा रही है। Ranchi जिले के डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन पाँच करोड़ की अवैध निकासी का यह मामला है। इसे चारा घोटाला का सबसे बड़ा मामला कहा जाता है। सजा सुनाने के लिए लालू यादव को 14 फरवरी को ही Ranchi पहुंचना होगा। 15 फरवरी को सुबह 10 बजे तक तैयार होकर वह होटल से सीधे कोर्ट पहुंचेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.